दोस्तों, स्टॉक क्रेज के एक और वीडियो में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज मार्केट क्लोज हो गया फोर्टीन में, अब फिफ्टीन मंथ का मई का इंतजार, लेकिन इस बीच में मैं ट्रेड लेने से थोड़ा सा बच रहा हूँ और आपको भी सजेस्ट करूँगा जब तक कि बहुत ज़्यादा आपका चार्ट पैटर्न पर कंफर्मेशन ना हो, ठीक है ना, चार्ट पैटर्न कंफर्म ना करे या रियल में ब्रेकआउट ना हो या जो जो आपका प्रॉफिटेबल सेटअप हो उस पर कोई चीज़ ना आ जाए, तब तक आप ट्रेड लेने से थोड़ा सा बचे। इलेक्शन का टाइम है, रिजल्ट आने के बाद भी ट्रेड ले सकते हैं। इस बीच मैं आपको चार स्टॉक मैं बताता हूँ जिसमें अच्छी खासी रिस्क रिवार्ड फेवरेबल है। चार्ट पैटर्न जो मैं यूज करता हूँ, जिस पर मैं आप लोगों को बताता हूँ, उस पर फेवरेबल नजर आ रहा है तो मैं आपको बताता हूँ। तो पहला स्टॉक है मेरा INGENIERS INDIA, ठीक है ना, ये देख सकते हैं डे टाइम फ्रेम है। रिसेंट हाई इनका ये था 280 के आसपास में, और जैसा मैं बताता हूँ कि आएगा अपने स्टेशन के पास, यहाँ पर देखिए स्टेशन पे आया, ग्रीन कैंडल बनाया, यहाँ पर हमारी एंट्री बनती थी, यहाँ पर भी बनती थी बिना डरे। मैं तो यहाँ पर भी रेड कैंडल पर एंट्री लेता हूँ, ये मेरा एसएल रहता है। गया, फिर वहां पर आया, फिर ऊपर गया, फिर आया, फिर वहां पर आकर हैमर कैंडल बनाया स्टेशन पे, और ये देखिए ये कैंडल आ गया अब इस जोन के ब्रेकआउट करने पर 245 के। तो इसी के ऊपर आप अपना बाइंग प्राइस करें। पहला टारगेट 280 का, आप इसके नीचे का एसएल रख सकते हैं। मेरा एसएल जो है ये ग्रीन लाइन है, 180 के नीचे वाला मेरा एसएल है दोस्तों, ठीक है। इसके ऊपर के निकले जो भी मिले, अगर इंटरडे करना चाहते हैं तो इंटरडे में अगर आ गया दो सौ पैंसठ, सौ पचहत्तर आ गया तो प्रॉफिट बुक कर लें आप, ठीक है। और नहीं तो अगर होल्ड करना चाहते हैं तो यहाँ पर क्वांटिटी बढ़ाते रहिएगा, ठीक है। प्राइस इससे क्या होगा, बाइंग प्राइस आपका एवरेज होकर लोग बाइंग प्राइस पे आ जाएगा, ठीक है। दूसरा स्टॉक है मेरा graphite इंडिया। देखिए graphite इंडिया में क्या सिचुएशन हो रहा है, देखिए ये रहा graphite इंडिया का चार्ट। यहाँ पर आप देख सकते हैं एक राउंडिंग पैटर्न जैसा बनाया है, यानी कि अल्ट्रा रेसिस्टेंट फेस कर रहा था, ठीक है ना, यही एरिया को फेस कर रहा था और वहां से क्या जबरदस्त फॉल आया है। और जैसे मैं क्या बताता हूँ कि ये हमारा एसएल रहेगा और इसके अंदर ये हमारा स्टेशन है। आप देखिए क्या शानदार आपको एंट्री दिया है इस हमारा स्टेशन ने। ये रेड कैंडल का हैमर कैंडल देखिए, एग्जैक्ट 540 रुपया के टच कर को जाकर हैमर कैंडल बनाया है। और अगले दिन का देखिए जबरदस्त लॉन्ग बुलिश कैंडल। तब इसके ऊपर, अब इसके ऊपर पाँच सौ छियानवे के ऊपर अंठानवे पे आप बाइंग प्राइस लें, एंट्री बनाएं और अब आपका पहला टारगेट यही जो ऑल टाइम ऑल सॉरी जो प्रीवियस स्विंग हाई था, जो कि प्रीवियस हाई था, अब यही इसका फर्स्ट टारगेट रहेगा, ठीक है। हो सकता है ऐसे ऐसे करके जाए, एकदम ऐसे रॉकेट बन के ना जाए, लेकिन घबराने वाली कोई बात नहीं है। आपका एस एल ये रहेगा, ठीक है ना, आपका एस एल ये रहेगा, सिर्फ पचास रुपया का एस एल और लेके चल सकते हैं, सौ सवा सौ रुपया का टारगेट के लिए लेके चल सकते हैं। दूसरा स्टॉक हो गया मेरा graphite इंडिया, ठीक है।
तीसरा स्टॉक है यूपीएल। यूपीएल का चार्ट आपको समझने की कोशिश कीजिए। चार्ट पैटर्न जो लोग सीखना चाहते हैं ना, उनके लिए ज़बरदस्त चार्ट है ये। देखिए यूपीएल में थोड़ा सा मैं टाइम लेता हूँ, बताता हूँ आपको यूपीएल का है। देख रहे हैं, हमेशा लोअर हाई और लोअर लो यहाँ पर बनाया। हाई ये बनाया, ये लो था। आप देखिए जरा चार्ट को, ट्रेंड लाइन खींचना सीख जाइएगा आप लोग, ठीक है ना। ये हाई बनाया, लेकिन क्या हुआ कि प्रीवियस हाई को नहीं निकाल पाया, फिर नीचे आया, ठीक है, यहाँ पर जबरदस्त इसे सपोर्ट बनाया, फिर ये हाई बनाया, लेकिन ये हाई इस हाई को भी नहीं निकाल पाया और यहाँ से ब्रेक करके गया। ब्रेक करने के बाद फिर नीचे आया, लोअर लो बनाया, इस लोअर लो से ये बनाया, फिर ऊपर गया और फिर नीचे आया। जब नीचे आया तो इस लो को भी ब्रेक करके आया, तो ये क्या हो गया, लोअर लो का फॉर्मेशन। लोअर लो फिर वापस ये गया, हाई बनाया, लेकिन ये हाई इस हाई के ऊपर नहीं निकला, यानी कि लोअर हाई का फॉर्मेशन यहाँ पर हुआ, लोअर हाई और लोअर लो का फॉर्मेशन चला। अब तीसरा बार इसको भी तोड़ा तो एक नया लो बना दिया, लेकिन इस लो के बाद अब आकर स्टॉक प्राइस रुक गया। बेहतरीन, जो लोग सीखना चाहते हैं ना, ये यूपीएल का चार्ट उनके लिए बेहतरीन नमूना है चार्ट सीखने के लिए। अब ये क्या है, बीओएस। बीओएस मतलब ब्रेक ऑफ स्ट्रक्चर। बहुत सारा आप लोग छोटे-छोटे क्लिप देखिएगा या स्लाइड देखिएगा, बीओएस लिख के आती है, यानी ब्रेक ऑफ स्ट्रक्चर। जो ये स्ट्रक्चर लोअर हाई और लोअर लो का था, अब यहाँ पर आकर ब्रेक कर गया, ठीक है। तो आप देखिए एक ही पॉइंट पर कितनी बार इसने लो बनाया, देख सकते हैं, दो तीन। अब ये लो बनाया तो प्रीवियस लो के पास भी नहीं है। अब क्या हो गया, हायर लो का फॉर्मेशन शुरू हो गया और हायर हाई, ये हाई बनाया, ठीक है, सेकंड टाइम पर गया तो ये हाई को तोड़ के एक नया हाई बनाया, ठीक है, हायर हाई, और ये क्या हो गया, हायर लो। फिर इसके बाद से गया तो इसको भी तोड़ के एक हायर हाई बनाया और high double bottom pattern, one bottom two pattern. अब देखिए जरा चार्ट पर अब क्या सीन हो रहा है। अगर एक तो वो पैटर्न हो गया, दूसरा पैटर्न हो गया, अगर आप बॉक्स पैटर्न को फॉलो कर रहे हो या मल्टीपल सपोर्ट लाइन को फॉलो कर रहे हो, देखो इस जोन का ब्रेकआउट दिया, इस जोन का ब्रेकआउट दिया, लेकिन आज के दिन में एक इनसाइड कैंडल बना हुआ है। अब आपको एंट्री कहाँ लेना है, ठीक है, अब यहाँ पर आपको माल उठाना शुरू करना है, इसका नीचे का एसएल रख के, ठीक है।
इसके नीचे का एसएल रखने, क्योंकि अब ये स्ट्रॉन्ग सपोर्ट जोन है, ठीक है ना। अब आप इसमें माल उठाना शुरू कर सकते हैं दोस्तों यूपीएल के लिए। यूपीएल का चार्ट सीखने के लिए जबरदस्त है, न्यू स्पेशली न्यू लोगों के लिए सीखने के लिए जबरदस्त है। यही तो था जो हम लोग पहले सपोर्ट का यहाँ पर काम कर रहा था, अब यही रेसिस्टेंट का काम किया, एक बार यहाँ से निकल गया तो फिर ये वाला जो जगह है जहाँ पर हम लोग टूट कर आए थे और जो रेसिस्टेंट का काम कर रहा है, ये सपोर्ट था पहले हमारे पास सपोर्ट था, एक बार रेसिस्टेंट फेस किया, दो बार किया और वहाँ से ब्रेक कर गया था। पाँच सौ चालीस पैंतालीस के ऊपर निकलने के बाद ये 625 का पहला टारगेट लेकर जाएगा यूपीएल। नजर बना के रखिए, इस पे चार्ट सीखने के लिए बहुत कुछ आपको मिलेगा। चौथा स्टॉक है मेरा S G V N, day time frame है, यहाँ पर देखिए स्विंग हाई 170 का आया, अपने स्टेशन के पास आया। स्टेशन के पास आने के बाद देखिए जैसे स्टेशन के पास आता है यही होता है, 10 में से 9 बार यही होता है। लॉन्ग बुलिश इनगल्फिंग कैंडल बनाया, लॉन्ग बुलिश इनगल्फिंग कैंडल, ये कैंडल पहचानिए। और उसके बाद से किसी भी दिन इसके नीचे कोई भी प्राइस क्रॉस नहीं हुआ। 120 के नीचे कोई किसी भी दिन इतने दिन में 120 के नीचे कोई भी प्राइस क्लोज नहीं किया है। आप देख सकते हैं क्या जबरदस्त ये है लॉन्ग बुलिश इनगल्फिंग कैंडल का करिश्मा। अब यहाँ पर देखिए जैसे फिर स्टेशन के पास आया, यहाँ पर जबरदस्त हैमर कैंडल बनाता हुआ आपको दिख रहा है और आज लॉन्ग बुलिश कैंडल बना। अब इसके ऊपर का निकला एक सौ बत्तीस रुपया के पास एंट्री ले सकते हैं इसके अंदर और टारगेट लेके चलिए अब इसका all time high previous swing high का, ठीक है, 170 का। एक बार निकल गया, 140 निकल गया, 140 के पास एक छोटा सा रेसिस्टेंट है, अगर ये निकल गया तो सीधा 130। आप चाहें तो इसके नीचे का आप ऐसे लगा सकते हैं, क्योंकि इतने दिन के बीच का प्राइस का सपोर्ट रहा। ये अगर सपोर्ट टूटा तो हो सकता है सौ रुपया तक आए, लेकिन हम सौ रुपया तक वेट नहीं करेंगे। अगर आपको डर लग रहा है तो आप इसके नीचे का एसएल रखें, 120 के नीचे का एक सौ बत्तीस रुपया पर एंट्री ले, पहला टारगेट 140 के ऊपर जैसे निकले 170 तक जाएगा एस जी वी एन, ठीक है ना। उम्मीद करता हूं कि आपको समझ में आ रहा होगा और आप छोटे-छोटे पैसे से छोटा ही अमाउंट रख के आप इसमें ट्रेड कर सकते हैं, स्विंग ट्रेड कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, थैंक यू.